भारत की परमाणु रणनीति का फोकस अब पाकिस्तान से हटकर चीन पर शिफ्ट हो रहा है। ये निष्कर्ष बुलेटिन ऑफ एटॉमिक साइंटिस्ट में प्रकाशित एक स्टडी का है। इस स्टडी का आधार भारत की परमाणु ताकत का विश्लेषण करना था। स्टडी के मुताबिक भारत की रणनीति में यह बदलाव संभवतः 2017 के डोकलाम गतिरोध के बाद आना शुरू हुआ। स्टडी के लेखक हांस एम क्रिस्टेंसन और मैट कार्ड्रो ने इंगित किया है कि भारत परमाणु रणनीति, जो कि पारंपरिक तौर पर पाकिस्तान पर फोकस थी, अब उसका जोर चीन की ओर बढ़ता दिख रहा है और बीजिंग अब भारतीय मिसाइलों की रेंज में। क्रिस्टेंसन वाशिंगटन डीसी में फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट के साथ न्यूक्लियर इंफॉर्मेशन प्रोजेक्ट के डायरेक्टर हैं। वहीं कार्ड्रो इसी प्रोजेक्ट में रिसर्च एसोसिएट हैं। स्टडी के लेखकों के मुताबिक भारत का परमाणु आधुनिकीकरण संकेत देता है कि वह चीन के साथ भविष्य के रणनीतिक रिश्तों पर अधिक जोर दे रहा है। स्टडी का अनुमान है कि भारत के चीन केंद्रित दृष्टिकोण की ओर से अगले 10 वर्ष में नई क्षमताओं के विकास और तैनाती में योगदान देने की संभावना है। इससे भारत के पाकिस्तान को लेकर नजरिए में भी असर आना मुमकिन है। भारत के Nuclear triad का आधिकारिक तौर पर तब पूरा होना माना जाता है जब नवंबर 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से स्वदेशी परमाणु ऊर्जा चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत ने पहले डेटेरेंस पेट्रोल को पूरा करने का ऐलान किया था। स्टडी का अनुमान है कि भारत के आठ चरणों वाले Nuclear triad के अतिरिक्त सिस्टम का विकास चल रहा है और ये जल्द ही पूरा होने वाला है। ये भी अनुमान है कि भारत मौजूदा स्थिति में कम से कम दो एयरक्राफ्ट सिस्टम, चार जमीनी आधारित बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और दो समुद्र आधारित बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम ऑपरेट करता है, जो परमाणु क्षमता वाले हैं। स्टडी के लेखक कहते हैं कि कम से कम तीन और सिस्टम विकास की प्रक्रिया में, जिनमें से कुछ पूरे होने वाले हैं और जल्द ही युद्ध के लिए तैयार स्थिति में होंगे। बीजिंग अब भारतीय बैलिस्टिक मिसाइलों की सीमा में है। जमीनी मोर्चे में भारत ने Agni five near intercontinental ballistic missile ICBM का प्री इंडक्शन फ्लाइट टेस्ट पूरा कर लिया है। ये 5000 किलोमीटर से अधिक दूरी तक वारहेड ले जाने में सक्षम है। स्टडी के लेखकों के मुताबिक अतिरिक्त रेंज भारतीय सेना को मध्य और दक्षिण भारत में अग्नि फाइव बेस स्थापित करने में मदद देगी, जो चीनी सीमा से दूरी पर होंगे। अगली पीढ़ी के ICBM अग्नि छह का विकास भी प्रगति पर है। भारत अपने Nuclear triad के समुद्र आधारित चरणों को मजबूत करना चाहता है। भारत की पनडुब्बी की ओर से लॉन्च की गई बैलिस्टिक मिसाइल SLBM K four को उत्पादन के लिए तैयार माना जाता है। ये छह टेस्ट लॉन्च पूरे कर चुकी है। स्टडी के मुताबिक लगभग 3500 किलोमीटर की रेंज के साथ के फोर बंगाल की उत्तरी खाड़ी से पूरे पाकिस्तान और चीन के अधिकतर हिस्सों को टारगेट करने में सक्षम होगी। इसके अतिरिक्त रक्षा अनुसंधान संगठन यानी drdo 5000 किलोमीटर रेंज की SLBM विकसित करने की योजना बना रहा है। ये भारतीय पनडुब्बियों को दक्षिण चीन सागर समेत पूरे भारत प्रशांत क्षेत्र को टारगेट कर पाने में सक्षम बनाएगी।